अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा मज़मून का उन्वान है mor। ये परिंदा आप सभी ने देखा होगा, है ना। बहुत खूबसूरत परिंदा होता है। सामने से देखा होगा या आपने किताबों में देखा होगा, इसकी तस्वीर देखी होगी, ठीक है। तो मैं अब इस mor के बारे में मज़मून लिख चुकी हूँ, जो अब मैं पढ़ती हूँ। आप चाहें तो पॉइंट्स में लिखिए या आप चाहें तो पैराग्राफ बना के लिखिए। तो शुरू करते हैं हमारा mazmoon Mor। mor हमारा कौमी परिंदा है। ये परिंदा तमाम परिंदों में खूबसूरत समझा जाता है। अल्लाह ताला के बनाए हुए हर परिंदे खूबसूरत हैं, लेकिन इसे ज़्यादा रंग इसमें शामिल होने की वजह से ज़्यादा खूबसूरत समझा जाता है। इसका रंग नीला और सब्ज़ होता है। इसकी गर्दन लंबी और पतली होती है। इसके सर पर कलगी होती है जो ताज की तरह दिखती है। ये अपने पर पंखे की तरह फैला सकता है। इसके पर काफ़ी लंबे होते हैं। इसकी आवाज़ भी प्यारी होती है। बरसात में ये खुशी से नाचता है। जब ये नाचता है तब अपने परों को फैला देता है और बहुत खूबसूरत नज़र आता है। mor के परों से रंगीन पंखे बनाए जाते हैं और सजावट की बहुत सी चीज़ें भी, यानी शो पीसेस बनाए जाते हैं। मादा mor को मोरनी कहते हैं। mor अब दुनिया में काफ़ी कम होते जा रहे हैं। हमें इस खूबसूरत परिंदे की हिफाजत करनी चाहिए। इसके अलावा आप अपनी तरफ से भी पॉइंट्स लिख सकते हैं। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि कुछ ना कुछ, इसकी आंखें खूबसूरत होती है, ये नाचते हुए खूबसूरत लगता है। mor पर कई कहावतें हैं। ये एशिया और अफ्रीका में ज़्यादा पाए जाते हैं। लोग इन्हें घरों में भी पालते हैं। ये गुजरात और राजस्थान साइड ज़्यादा नज़र आते हैं और चिड़ियाघर में मोरों को पिंजरे में रखा जाता है और अट्रैक्ट किया जाता है लोगों को। mor की खूबसूरती उसकी दुम में होती है। उसकी दुम बहुत खूबसूरत होती है। कहीं-कहीं mor सफ़ेद रंग में भी पाए जाते हैं। ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आप लिख सकते हैं और अपने मज़मून को बड़ा कर सकते हैं, तो ज़रूर लिखा कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरन कसीरा। अल्लाह हाफिज़।